आपकी दया से राना साहब मेरी बिट्या सुहागन बन गई हम यही सुनना चाहते थे राना साहब यह दोनों आपका आशिरवाद लेने आए हैं जाओ बेटी बस जीते रहो जीते रहो जब कभी हमाई जूत पड़े तो यहां की दर्वाजे हमेशा खुले मिलेंगे आपका घ घर घर नहीं है राना साहब गरीबों और कमजोरों की वो चौकट है यहां से कभी कोई खाली हाथ वापिस नहीं गया इस देवता के चरण शू बेटा इनी की कृपा से तु मुझ जैसे अपाहिज का बेटा आज भी ऐसी हो गया हमें देवता मत को बाबा हमें अमीरों की ताकत कर नहीं गरीबों की कमजोरी का हिसास है और फिर देवता तकदीर बनाते हैं जो उनके हाथ में है हम तो सिरफ हमारे फोन के बाद इंट्व्यू नहीं हो था लेटर अव अपॉइंट्मेंट सीधा मिलता है गोर्धन सेट आए हुए हैं कानफरेंस रूम में उनने बिठा दिया गया है बैठो बैठो मामला क्या है मामला तो सरफ 25 लाक रुपए का है राना साब लेकिन जो आदमी हजम कर गया है वह सोनू बदमाश दादा दादा तो इस दुनिया में सरफ दो हैं एक उपरवाला और दूसरे हम बोलो बात क्या है आज से पाइंच साल पहले सोनू क्लब खोलने के लिए मुझ उसके घर और क्लब के कई चकर काड़ चुका हूं लेकर लोटाने का नामी नहीं लेता आते मंगल को यहां कर तुम अपने 25 लाक रुपए ले जाना और उसमें से ब्याज की पांच लाक तुम अपने नाम से कस्तूर बाना थाले को दान कर देना कि सोनु को उठाला राना साब आप अच्छी तरह जानते हैं कि के हमारी दीके से बर्सों पुरानी दुश्मनी है जी हाँ यही और हम यह भी जानते हैं के दीके और उसका दूसा भाई रिक्कू दोनों एक दूसरे के साथ मिल कर काम करते हैं और उनका तीसा भाई सोनु अंदास के 25 रुपए हाजम कर गया लेकिन सोनु को चेड़ने का मतलब होगा हमारी डिके के साथ और गयारी दुश्मनी कि दुश्मनी और दोस्ती अगर गाड़ी नहों तो उसमें कोई रंग नहीं आता चिंगू हमें सोनु जिन्दा चाहिए 24 घंटे के अंदर इस काम के लिए मुन्ना और ताहिर को भेज़ दें हमें सोनु को उठवा कर लाना है जिन्दा मुर्दा नहीं तो फिर यह काम कुन करेगा सिर्फ एक आदमी और तुम लोग ने अभी उसे देखा भी नहीं और सोनु कभी खौब में नहीं सो सकता कि वह हमारा आदमी होगा कुछी दिनों से वह हमारे साथ काम कर रहा है नहायत चुस्त चालाग और फुर्तीला कि को कि कि अ. अ. आ. 500. । सब्सक्षार NOT प्रुएरर ले एफ तर प्रूपके वी सकत प्रूपके था थे भी थे ते वे थे थे, प्रूबके ते थे चारा थे, यह धिए प्रूपके थे भी अज़ कि यहीरी हे थे दू। हुआ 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 है हुआ है सुना है कि तुम बहुत बड़े डादा बन गए हो हाँ राना है आ नहीं कहते राना को जी कहते मुझा पिंजना में कोई का इंदी कर सकता है पिंजरा तो वो है जहां से हमने तुम्हें मंग आया था यह तो शेर की गुपा है यहां अगर तुमने करवट भी ली तो समझो मौत को बुलावा दिया हमारी सुनो आज रात अपने आवाज को अपने सीने में घोंट लो और कल सुबह का इंतजार करो जब तुम्हारे चीखें सुनकर शाय समंदर में थर राउट थे जिसे हम याल आते हैं उससे सिर्फ एक बार सवाल बुचते हैं और सोनू हमारे कान ना नहीं सुन सकते अगर ना सुन ले तो हमारे कानों से अंगारे निकलने लगते हैं और ना कहने वाले का हशर ये होता है अब बोलो रुपया वापस ला रहे हो या नहीं नहीं लान साब मैं आज ही पेसे लोटा दूगा आज ही पेसे लोटा दूगा मैं खोल दो इसे यह कुछ रुपय तुम्हारा इनाम इनाम कैसा मैंना तो आपका दियावा हुक्म और अपना फर्ज अदा किया है लेकिन सोनू ने अभी तक यहीं ना के रुपय नहीं भेज़े जी जाए एक बात और याद रखना मौत का खौफ आम आदमी की बहुत बड़ी कमजोरी है और यहीं खाफ सोनू को रुपया भीजने पर मजबूर कर देगा सोनू ने रुपय भीजवा दिये राना साथ कि अब कि अब